2020 के कोरोना क्रैश में जिस तरीके का सिनेरियो यहाँ पर बन चुका था, सेम उसी तरीके का सिनेरियो यहाँ पर बन चुका है क्या, और उसके बाद क्रैश कितना गहरा होगा और हमें कौन से ऑप्शन में बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगा और उसके पीछे का कंप्लीट लॉजिक क्या है। तो सभी बातों को स्टेप बाय स्टेप ये वीडियो में सीखने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम लोग सीखेंगे कि 2020 में जो क्रैश आया था कोरोना के समय पे, वो टाइम पे किस तरीके के कैंडल पैटर्न यहाँ पर डेवलप हुए थे, किस तरीके का प्राइस एक्शन यहाँ पर डेवलप हो चुका था और उसके पीछे का कंप्लीट लॉजिक क्या है। जब हम इस लॉजिक को सीखेंगे तब उसको इस के अभी LIVE MARKET में इंप्लीमेंट करके देखेंगे तो हमारा अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो जाएगा। बेसिक इंटेंशन यह है कि आप इस लॉजिक को समझो। जब आप इस लॉजिक को समझोगे तो कौन से भी टॉप के ऊपर हम लोगों को कौन से पॉइंट को देखना है और जब मार्केट बॉटम में आएगा तब बॉटम में कौन से पॉइंट को देखना है, ये समझने पड़ेंगे। हम लोग क्या करेंगे, मार्केट में प्राइस एक्शन का बहुत बेसिक और फंडामेंटल कंसेप्ट रहता है, उसको समझने की कोशिश करेंगे कि कब मार्केट में सेलर एक्टिव होते हैं, कब मार्केट में बायर एक्टिव होते हैं। सेलर अगर एक्टिव होते हैं तो कौन से लेवल पर होते हैं, बायर अगर एग्जिट करते हैं तो कौन से लेवल पर एग्जिट करते हैं, ये सभी बातें सीखने की कोशिश करेंगे। अभी सबसे पहले 2020 के सिनेरियो को ठीक से समझ लेते हैं। अभी मैंने यहाँ पे आपके सामने जो चार्ट लगाया हुआ है वो वीकली चार्ट लगाया हुआ है nifty स्पॉट का। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो 2020 के पहले का सिनेरियो ये था कि मार्केट जो था वो continuously series of higher highs और हायर लोज लगाते जा रहा था। फर्स्ट टाइम मार्केट ने यहाँ पर एक कैंडल पैटर्न बनाया हुआ था, इसको बोलते हैं बेरिश इनगल्फिंग कैंडल पैटर्न। ये बेरिश इनगल्फिंग कैंडल पैटर्न जो रहता है इसका इंटरप्रिटेशन ये रहता है कि जो प्रीवियस वाला ट्रेंड रहता है अप ट्रेंड, वो अप ट्रेंड में पॉज लग जाता है। ये पहला कंफर्मेशन हमको मिल गया कि अप ट्रेंड जो था वो अप ट्रेंड में अभी पॉज लग गया, क्योंकि यहाँ पर बायर नहीं आए, यहाँ पर सेलर ने अपना एक्टिविटी बहुत ही स्ट्रॉन्ग कर लिया। फिर मार्केट दोबारा नीचे आके एक डाउन, डाउन साइड का लो लगाया, फिर अप साइड जाने की कोशिश की, लेकिन दोबारा मार्केट में बायर का उतना एंट्री नहीं हुआ। अगर बायर का स्ट्रांगनेस रहता तो ये प्रीवियस हाई को निकाल देता, जैसे यहाँ पर प्रीवियस हाई को मार्केट ने निकाला हुआ था। यहाँ पर बायर का ताकत कम पड़ गया, उनका फोर्स कम पड़ गया और ऊपर की साइड में दोबारा सेलर एक्टिव हो गए और इस वाले लो को ब्रेक करके मार्केट ने एक तेज फॉल हम लोगों को दिखा दिया। अभी इसमें कौन-कौन से पॉइंट आपको समझने पड़ेंगे कि सबसे पहले जब भी मार्केट में रिवर्सल आता है या फिर मार्केट टॉप बनाता है तो टॉप के ऊपर हम लोगों को कौन से पॉइंट देखने पड़ते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात, मार्केट में एक अच्छा खासा ट्रेंड रहना चाहिए। पहले मार्केट में एक ट्रेंड का कंफर्मेशन होना चाहिए कि मार्केट में ट्रेंड आ चुका है। फिर उसके बाद सेकंड पॉइंट हम लोगों को यहाँ पे टॉप में आप लोगों को एक कैंडल पैटर्न दिखाई देना चाहिए जो हमें इंडिकेट करे कि अभी जो प्रीवियस वाला अप ट्रेंड था उसमें पॉज आ गया। फिर तीसरा पॉइंट हम लोगों को देखना है, अगर मार्केट को नीचे गिरना है तो नीचे के साइड का प्राइस एक्शन मार्केट को यहाँ पे बनाना चाहिए।
नीचे के साइड का प्राइस एक्शन जब हम लोग देखते हैं तो यहाँ पे हम लोगों को पता चलता है कि यहाँ पर फ्रेश सेलर जो है वो फ्रेश सेलर मार्केट में आ चुके हैं। तो ये हमारे लिए पहला कंफर्मेशन होगा। जब भी कैंडल पैटर्न बनता है तो कैंडल पैटर्न ये हमें इंडिकेट करता है कि यहाँ पे ऊपरी लेवल पर प्रॉफिट बुकिंग हो चुका है। मतलब अगर मार्केट में अप ट्रेंड है तो अप ट्रेंड में जो भी लोगों ने बाई के पोजीशन बनाए रहेंगे वो पहले यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर लेंगे और प्रॉफिट बुक करने के बाद उसमें से ही कुछ लोग यहाँ पर सेलिंग का पोजीशन इनिशिएट करेंगे, कुछ साइडलाइन पर बैठे हुए लोग भी सेलिंग का पोजीशन इनिशिएट करेंगे। बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। जो लोग नए हैं ये लोग अगर इस बेसिक कंसेप्ट को समझते हैं तो आप LIVE MARKET में आसानी से चार्ट पैटर्न को, कैंडल पैटर्न को या फिर प्राइस एक्शन को रीड कर पाओगे। अगर ये एजुकेशनल वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए। आपके जो भी कुछ डाउट रहेंगे मुझे कमेंट सेक्शन में बता दीजिए और अपने YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। अभी ये पूरा पूरा मैंने आपको 2020 का साइकोलॉजी समझा दिया। अभी आते हैं आज के सिनेरियो में 2022 के दिसंबर महीने में। अभी 2022 का जो दिसंबर महीना चल रहा है वहां पे किस तरीके का सिनेरियो डेवलप हो चुका है इसको समझने की कोशिश करते हैं। लास्ट वीक मैंने आपको एक वीडियो डाला था मेरे YOUTUBE चैनल के ऊपर। इस वीडियो में मैंने क्लियर कट आपको बताया हुआ था, आप डेट के साथ यहाँ पर चेक करके देख सकते हो कि nifty में जो है वो ऊपर की साइड में एक dark cloud cover candle pattern बन चुका है, फिर उसके बाद एक शूटिंग स्टार कैंडल पैटर्न बन चुका है और जैसे ही मार्केट इस लो को निकालेगा एक क्रैश हम लोगों को देखने को मिलेगा। ये मैंने लास्ट वीक आपको बताया हुआ था, अभी भी YOUTUBE के ऊपर वो वीडियो अवेलेबल है, उसको क्रॉस चेक करके देखिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसका लिंक आपको डाल दूंगा। अभी हम लोगों को यह समझना है कि मार्केट में किस तरीके का सिनेरियो डेवलप हो सकता है। पहली बात यह है कि मार्केट में यहाँ पर अगर आप देखोगे तो market series of higher highs और सीरीज ऑफ हायर लोज लगा रहा था। मतलब हम लोग जो टॉप आइडेंटिफाई करने का पहला क्राइटेरिया रखते हैं कि मार्केट में एक अच्छा खासा ट्रेंड होना चाहिए, तो मार्केट में हम लोगों के लिए अप ट्रेंड बना हुआ था। अभी सेकंड क्राइटेरिया ये रहता है कि ऊपर के साइड में मार्केट में कहीं पे हम लोगों को पॉज इंडिकेट हो रहा है क्या। पॉज का मतलब यहाँ पे कोई चार्ट पैटर्न बन रहा है क्या। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो हम लोगों के लिए एक dark cloud cover candle pattern बन चुका था, फिर उसके बाद यहाँ पर शूटिंग स्टार कैंडल पैटर्न बन चुका था। मतलब ये दोनों कैंडल पैटर्न हमें इंडिकेट कर रहे हैं कि यहाँ पर जितने भी लोगों ने बाय के पोजीशन बनाए रहेंगे उसमें से बहुत सारे लोग यहाँ पर अपने पोजीशन का प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, वो, वो मार्केट में एग्जिट हो रहे हैं। तो यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग हो गया, ये कंफर्म हो गया। अभी थर्ड क्राइटेरिया क्या है हमारा टॉप को आइडेंटिफाई करने का कि यहाँ पर कोई प्राइस एक्शन बन रहा है क्या। तो फिलहाल के लिए अभी यहाँ पर कोई प्राइस एक्शन नहीं बन रहा है, तो हम लोगों के लिए एकदम स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड कब कंफर्म हो जाएगा। अगर मार्केट दोबारा थोड़ा सा ऊपर जाता है और थोड़ा सा ऊपर जाने के बाद इस वाले लो को ब्रेक करता है, तो इस वाले लो को ब्रेक करने के बाद मार्केट में बहुत ही स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड यहाँ पर डेवलप हो सकता है, जो मार्केट को 17,000 के लेवल तक भी नीचे की तरफ पह-, पहले झटके में ला सकता है।
इस लेवल के लिए हमें तैयार रहना पड़ेगा, लेकिन उसके लिए इस स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर को हम लोगों को फॉलो करना पड़ेगा। सेम तरीके का डेली एनालिसिस मैं आपको इस फ्री वाले चैनल में देता हूं। जब मैंने कल के दिन 320 के ऊपर बाय करने के लिए आपको पुट ऑप्शन दिया था, वो ऑलमोस्ट चार सौ रुपये तक यहाँ पर गया था। इस फ्री वाले चैनल का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है, आप वहाँ पर जाके चेक करके देख सकते हो। तो अभी करंट सिनेरियो हम लोगों को क्लियर हो चुका है। अभी हम लोगों को कहाँ पे फोकस करना है कि कहाँ पे एंट्री लेना है, कहाँ पे एग्जिट लेना है। आज के वीडियो में हम लोगों ने वीकली चार्ट का एनालिसिस किया, वीकली चार्ट से हमें सेंटीमेंट का यहाँ पर पता चला। फिर हम लोग कल के वीडियो में क्या करेंगे, डेली चार्ट का एनालिसिस करेंगे और डेली चार्ट के ऊपर ट्रेंड का कंफर्मेशन ले लेंगे कि क्या हो सकता है, और फिर इंट्राडे चार्ट के ऊपर हम लोग लेवल ड्रॉ करके यहाँ पे एंट्री और एग्जिट के बारे में बात करेंगे। अभी यहाँ पे फिलहाल के लिए ये वाला कैंडल हमें क्या इंडिकेट करता है, एक सिंगल कैंडल का साइकोलॉजी कैसे समझना है, ये समझने समझाने की मैं आपको कोशिश करता हूँ। सबसे पहले हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या रहता है कि इस वीकली कैंडल का हाई, लो और क्लोज। ओपनिंग के ऊपर हम लोग ज़्यादा फोकस नहीं करते, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि प्रीमैच्योर रिटेल ट्रेडर्स मार्केट को ओपन करते हैं और प्रोफेशनल ट्रेडर मार्केट को क्लोज करते हैं। और ये जो हाई, लो और क्लोज बना रहता है, ये मार्केट में हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस की तरह काम करता है। इसमें से कुछ साइकोलॉजिकल पॉइंट मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर जिस तरीके का सिनेरियो बन रहा है, मतलब लो जो है वो आपके क्लोज के करीब आता है, तो यहाँ पर अभी भी जिन्होंने सेल के पोजीशन बनाए हुए हैं, ये सेल के पोजीशन को उन लोगों ने होल्ड किया हुआ है, उनका प्रॉफिट बुक नहीं किया। और ये जो स्टेटमेंट मैं कर रहा हूँ, ये स्टेटमेंट का कंफर्मेशन हम लोगों को आपको ओपन इंटरेस्ट के डेटा में दिखाई देता है। तो ये ओपन इंटरेस्ट के डेटा को भी आप रीड करना सीख सकते हो मेरे फ्री वाले कोर्स को। मेरे फ्री वाले कोर्स को कैसे ज्वाइन करना है, इसके डिटेल्स मैंने Telegram Channel पर दिए हुए हैं और Telegram Channel का लिंक वीडियो के नीचे डाला हुआ है। तो हम लोगों को पहला इंटरप्रिटेशन ये मिल गया कि अभी भी यहाँ पर सेल के पोजीशन मार्केट में होल्ड है। अगर मार्केट में सेल के पोजीशन होल्ड रहते हैं तो पहली बात यह है कि मार्केट में शार्प रिकवरी नहीं आता। मतलब एक बात हम लोगों को कंफर्म हो गई कि यहाँ पे अभी शार्प रिकवरी नहीं आएगा। सेकंड पॉइंट हम लोगों के लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि अभी हम लोगों को पता चल गया है कि यहाँ पर सेल के पोजीशन होल्ड है। अभी नेक्स्ट पॉइंट हम लोगों को अगर दोबारा सेल करना है तो दोबारा सेल हम लोग कहाँ पे कर सकते हैं, तो दोबारा सेल करने के लिए हम लोगों को यहाँ पे एक रेंज बाउंड सिनेरियो क्रिएट होना चाहिए। मार्केट में हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल कौन सा था, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल था। इस इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल के नीचे मार्केट ने यहाँ पर क्लोज दे दिया है, तो ये हमें इंडिकेट करता है कि मार्केट में सेलिंग का पोजिशन अभी बन रहा है। हमारे लिए कंफर्म डाउन ट्रेंड कब हो जाएगा, जब मार्केट में इस सपोर्ट के ऊपर इस तरीके का प्राइस एक्शन बना के इस लो को मार्केट ब्रेक करेगा, तो हमारे लिए कंफर्म सेलिंग का पोजीशन कंफर्म लॉन्ग टर्म के लिए डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो जाएगा।
अभी यहाँ पे मार्केट थोड़ा कंसोलिडेट करेगा और फिर उसके बाद नीचे आएगा तो हम लोग यहाँ पे तुरंत पोजीशन बना सकते हैं। फिलहाल के लिए बाइंग के पोजीशन के लिए मैं ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं रहूँगा, क्योंकि जिस तरीके का प्राइस एक्शन का स्ट्रक्चर बना हुआ है और मंथली एक्सपायरी में जिस तरीके का ओपन इंटरेस्ट का डेटा बन चुका है, उस तरीके से इंडिकेट हो रहा है कि यहाँ पर मार्केट में हड़बड़ी हो सकती है। जनरली क्या हो जाता है, 25 दिसंबर के बाद, पहले ऐसा होता था कि 25 दिसंबर के बाद जब ग्लोबल मार्केट में क्रिसमस का सिनेरियो स्टार्ट हो जाता था तो वो क्रिसमस के सिनेरियो में अपने मार्केट में भी वॉल्यूम कम हो जाता था। थिन वॉल्यूम होने के कारण, यहाँ पे एक्टिविटी कम होने के कारण वो प्राइस के ऊपर, वो टाइम के ऊपर मार्केट थोड़ा सा रेंज बाउंड मोमेंटम दिखाता था। लेकिन अभी ग्लोबल मार्केट में क्या हो चुका है, ग्लोबल मार्केट में इस पीरियड में मतलब 25 जनवरी से लेके दो सॉरी 25 दिसंबर से लेके 2 जनवरी तक का जो पीरियड रहता है उसमें भी मार्केट में हम लोगों को एक्टिविटी दिखाई देता है। तो आने वाले वीक आप लोगों को एक वोलेटाइल वीक दिखाई देगा, जहां पे एक ट्रेंडी मार्केट मिलेगा और ट्रेंडी मार्केट में अच्छा प्रॉफिट कमाने की हम लोगों को यहां पे पॉसिबिलिटी डेवलप होते जा रही है। बाकी डेली के चार्ट का और इंट्राडे के चार्ट का एनालिसिस मैं कल के वीडियो में डाल दूंगा। इस फ्री वाले चैनल को आप ज्वाइन कर लीजिए, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डाला हुआ है। और कल के वीडियो में मैं आपको बता दूंगा कि कौन से लेवल के ऊपर बेस्ट ऑप्शन का अपॉर्चुनिटी हम लोगों को क्रिएट होगा। मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.